सो ब्लाक पैंथर वर्सिस डेटपूल सीरिस के फिनाले में हम डेटपूल को वाईबरेनियम बेस्थे हुए देखते हैं जहां वो एक मिलीन डॉलर्स चारज कर रहा था एक पाउंड वाईबरेनियम के लिए और वहां Black Panther आ जाता है और Black Panther को देखते ही डेडपूल एक चलते हुई ट्रक के सामने कूच जाता है और ट्रक के टकराने के वज़े से डेडपूल का वाइबरेनियम आर्मर चार्ज अप हो जाता है इस चार्ज एनरजी का यूज़ करके डेडपूल ब्लाक पैंथर पर अटैक करता है बट इस मुमेंट पे शूरी डेडपूल के वाइबरेनियम आर्मर को हैक करके उसे डिसेबल कर देती है इन दोनों की fight continue चलती है बट अचानक से ही ब्लाक पैंथर डेडपूल को astral world में लेके चला जाता है जहां ब्लाक पैंथर डेडपूल को उसी के soul से fight करवाता है बट ultimately डेडपूल अपने astral form को मार देता है उसे पता चलता है कि यह सिर्फ एक simulation था जो ब्लाक पैंथर रन कर रहा था डेडपूल के inner conflicts को solve करने के लिए इसके बाद ब्लाक पैंथर डेडपूल को कहता है कि मैं तुम में एक ऐसा इंसान देखता हूँ जो अपनी कई सारी गलतियों को सुधार सकता है अगर तुम सच में change होना चाते हो तो मैं तुमारी एक गलती को पक्का सुधार दूँगा scene shift होता है और हम देखते हैं कि ब्लाक पैंथर ने Mr. Lamkin को बचा लिया है और इसी के साथ ब्लाक पैंथर वकांडा चला जाता है और डेडपूल अपनी जीत को celebrate करता है